नमस्कार दोस्तों, यहाँ पर आप देखो hindustan foods लिमिटेड कंपनी का जो शेयर है वो बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल है। आप यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों, कुछ ही दिनों में इस शेयर में बहुत अच्छी तेज़ी आती है तो साथ ही साथ बहुत बड़ी गिरावट भी आ जाती है। तो दोस्तों आज के वीडियो में मैं करने वाला हूँ hindustan foods limited share का टेक्निकल एनालिसिस, क्योंकि अभी दोस्तों 20 दिन हो गए हैं फिर भी ये शेयर हमें एक ही रेंज में ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है। तो यही हम देखेंगे कि इस शेयर में एक धमाकेदार तेज़ी कब आ सकती है, क्या इस शेयर में यहाँ से कोई बहुत बड़ा क्रैश वापस आ जाएगा, इस शेयर को खरीदने के बेस्ट लेवल्स कौन से रहेंगे, और अंत में मैं आपको बताऊंगा कि इस शेयर में हमारे शॉर्ट टर्म टारगेट्स क्या रह सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले अगर बात आती है इस शेयर में सपोर्ट की, तो यहाँ पर आप देखो दोस्तों इस शेयर में ये वाला जो जोन है, ये वाला लेवल एक बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर आप देखो पहले इस शेयर ने इसी लेवल पर मल्टी टाइम सपोर्ट लिया था, उसके बाद दोस्तों इधर देखो इधर, और अभी भी आप देखो कई दिनों से ये शेयर इसी लेवल पर टिका हुआ है। बीच में दोस्तों आप बोलोगे कि इस शेयर ने इस सपोर्ट को तो तोड़ा था तो बड़ी गिरावट क्यों नहीं आई थी, तो दोस्तों उसके पीछे का एक सिंपल लॉजिक ये था कि यहाँ पर अगर मैं इस शेयर में वॉल्यूम्स अप्लाई कर देता हूँ तो यहाँ पर जब ब्रेकआउट हुआ था तब वॉल्यूम्स बहुत ज़्यादा कम थे, इसलिए हमें इस शेयर में कोई बहुत बड़ी गिरावट नहीं देखने को मिली थी। पर दोस्तों हम कह सकते हैं कि 1990 से लेके 2000 रुपीज़ का लेवल hindustan foods के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन बन गया है। अगर बात आती है इस शेयर में रेजिस्टेंस की, तो यहाँ पर आप देखो दोस्तों इस शेयर में 2045 रुपीज़ का लेवल, मतलब ये वाला लेवल एक इम्पॉर्टेंट रेजिस्टेंस है, क्योंकि दोस्तों ये शेयर कई दिनों से इसी लेवल पर रेजिस्टेंस फेस कर रहा है और अगर ये शेयर इस लेवल को ब्रेक कर देता है तो उसके बाद इस शेयर में हमें एक अच्छी धमाकेदार तेज़ी देखने को मिल सकती है। आइए अब हम देख लेते हैं इस शेयर में कुछ इंपॉर्टेंट टेक्निकल इंडिकेटर्स हमें क्या सिग्नल दे रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ पर अगर बात आती है इस शेयर में एमएसीडी की, तो यहाँ पर आप देखो दोस्तों एमएसीडी में हमें इस शेयर में लगातार नेगेटिव हिस्टोग्राम जनरेट होते हुए दिखाई दिए थे, पर अभी पिछले कुछ दिनों से इस शेयर में पॉजिटिव हिस्टोग्राम जनरेट होना शुरू हो गए हैं। पर दोस्तों उनका जो साइज़ है वो अभी भी बहुत छोटा है, तो हम कह सकते हैं कि एमएसीडी ना तो कोई बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है ना तो कोई बहुत ज़्यादा वीक है। एमएसीडी अभी होल्ड का सिग्नल दे रहा है। अगर बात आती है आरएसआई की, दोस्तों आरएसआई भी अभी थोड़ा सा वीक दिखाई दे रहा है, 43 के इधर है, तो हम कह सकते हैं कि दोनों टेक्निकल इंडिकेटर अभी फियर जोन में है। आइए अब हम देख लेते हैं मैं इस शेयर में कब एंट्री लूँगा और मेरे क्या टारगेट्स रहेंगे। पहले तो दोस्तों अगर आपने इस शेयर को हायर लेवल्स पर ख़रीदा है तो कोई टेंशन की बात नहीं है, ये शेयर ऐसे देखने जाए तो फंडामेंटली अच्छा है, आप इस शेयर को होल्ड करके चल सकते हो। पर दोस्तों यहाँ पर अगर आपको स्टॉप लॉस लगाना है इस शेयर में तो आप नाइनटीन हंड्रेड नाइनटीन नाइन्टी रुपीज़ का स्टॉप लॉस क्लोजिंग बेसिस पे लगा सकते हो। अगर ये शेयर इस लेवल के नीचे जाता है हाई वॉल्यूम्स के साथ में तो इस शेयर में बड़ी गिरावट आएगी, पर इसकी संभावना बहुत ज़्यादा कम है। अगर बात आती है फ्रेश बाइंग करने की तो यहाँ पर दोस्तों अगर ये शेयर टू थाउजेंड फिफ्टी रुपीज़ के ऊपर चला जाता है तो मैं इस शेयर में एंट्री ले लूँगा, क्योंकि उसके बाद इस शेयर में अच्छी तेज़ी देखने को मिल सकती है। उसके बाद दोस्तों मेरे टारगेट्स रहेंगे इस शेयर में टू थाउजेंड फोर हंड्रेड रुपीज़ तक के शॉर्ट टर्म में। तो दोस्तों आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। इस शेयर में मेरी कोई भी बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं है, क्योंकि ये एक एजुकेशनल वीडियो है। धन्यवाद।